दर्शकों, कहा जाता है कि अपनी जोड़ियां ऊपर से ही बन के आती है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ जोड़ने के लिए उन्हें माध्यम की जरूरत होती है। उसी प्रकार से यही कार्य कर रहे हैं मराठा समन्वय मंच, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मराठा समन्वय मंच के मुख्य समन्वयक सतीश गिरमकर। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में, हमारे इस खास पेशकश में।
नमस्कार।
तो जिस प्रकार से सतीश जी, किसी भी किताब को पढ़ने से पहले उसका इंडेक्स जानना काफी आवश्यक होता है, तो हम आपके ही मुखारविंदों से आपका परिचय जानना चाहेंगे।
मैं सतीश निंबाजी गिरमकर nagpur में विगत तिरालीस साल से मराठा समाज का कार्य कर रहा हूँ और मराठा समन्वय मंच के माध्यम से ये कार्य करते हुए हमने nagpur के हर क्षेत्र में परिचय सम्मेलन लिए हैं, परिचय पुस्तिका प्रकाशन की है। इतना ही नहीं, गरीब तबके के जो मराठा समाज के बच्चे हैं उनको शिष्यवृत्ति के तौर पर आर्थिक मदद का भी काम किया है। समाज के ज्येष्ठ नागरिक हो या महिलाएं हो, उनको भी सम्मानित करने का काम हमने मराठा समन्वय मंच के माध्यम से किया है और उसमें हमारे मंच के सारे समन्वयक और शुभचिंतकों का भी मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा, जिन्होंने विगत तिरालीस वर्षों में हमारे काम को अपना काम समझ के हमें सहकार्य किया है। और ये कहते हुए मुझे गर्व महसूस होता है कि हमने अब तक हज़ारों शादियां जमाई। समाज में कुछ ऐसी बातें होती, कुछ रूढ़ियाँ परंपराएं होती है और उन परंपराओं को हटकर हमने कुछ नए काम भी किए हैं। जैसे किसी लड़की का घटस्फोट हो जाता है, परित्यक्ता जिसको कहते हैं, या विधवा हो, उसका विवाह नहीं होता था, वो आज हमने चालू किया है और हमने लगभग उसमें भी दस से ग्यारह शादियाँ जमाने में हमारा सहयोग रहा है।
हम्म, हम्म,
शादियाँ जमाना आजकल कठिन हो गया है, जटिल समस्या है, उसके भी बड़ी समस्या और नई समाज के सामने आ रही है।
हाँ।
वो जमा के रही शा-, जो शादी है वो टिकनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ हमारे यहाँ लड़कियाँ नहीं हैं, शादियाँ जमती नहीं, लोगों की अपेक्षाएं दिन पर दिन बढ़ते जा रही हैं, और दूसरी तरफ शादियाँ जो शादियों में घटस्फोट का प्रमाण जो है वो बढ़ते जा रहा है। वो बढ़ना नहीं चाहिए, उसके लिए भी हम अपने तौर पर, सामाजिक तौर पर एक ऐसा काम करते हैं कि जिनमें उनमें सलोखा है, उनमें आप-, आपसी समझबूझ तालमेल बढ़े, ये भी काम हम करते हैं। जो गरीब विद्यार्थी है उनको अगर पढ़ाई में दिक्कत आती है, चाहे फीस के माध्यम से हो या कोई मार्गदर्शन के माध्यम से, वो भी हम काम करते हैं।
हम्म,
और आज तक nagpur में ऐसा कोई क्षेत्र नहीं बचा है जहां हमने अपना कार्यक्रम नहीं दिया है, चाहे वो छत्रपति शिवराय जन्मोत्सव हो, चाहे जीजा माता जन्मोत्सव हो। अभी हमने इसी साल, इसी वर्ष 12 जनवरी 2024 को बेघर निवारा केंद्र में वहाँ पे जो निवासी लोग हैं उनका सत्कार किया, उनको साड़ियाँ दी, उनको शाल दी, उनको उस दिन का खाना भी हमने अपनी तरफ से रखा।
हम्म। हाँ।
इसका मकसद ये था कि हमारी सामाजिक बांधिलकी जो है वो हमारे पूर्वजों से जुड़ी हुई है और वो वैसे ही रहने चाहिए।
हम्म। हाँ।
इसलिए मराठा समन्वय मंच हर वक्त मरते दम तक, जब तक काम शुरू है, हम करते रहेंगे।
तो एक प्रश्न मेरे मन में उपस्थित होता है, आप किस प्रकार से सोर्स लगाते हैं और किस प्रकार से जो है ब्रह्मजोड़ जोड़ने का काम किया जाता है?
खासतौर पर हम लोगों से जानकारी मांगते हैं और लोगों की जानकारी आती है, वो सब निःशुल्क होती है। आने के बाद में हम उनसे, जिन लोगों को जिस प्रकार की अपेक्षाएं होती है, उनसे उनका संपर्क करने की कोशिश करते हैं और किसी भी प्रकार से शादी ब्याह में दहेज न मांगा जाए, इस पे हमारा जोर रहता है। और सामाजिक तौर पर कम से कम खर्चे में शादी कैसी की जाए, इसके लिए हमारा जोर रहता है। और हम प्रत्यक्ष रूप से वक्त पड़ा तो उनके घर जाकर भी संपर्क संपर्क रखते हैं और ये काम को हम अंजाम देने का प्रयास करते हैं।
सतीश जी, देखा जाए तो जो है आज वर्तमान की स्थिति ऐसी है कि जो लिंग गुणांक है कहीं ना कहीं कम होता दिखाई दे रहा है और ऐसी परिस्थिति आएगी कि भविष्य में शायद लड़कों को लड़कियां शादी के लिए नहीं मिलेंगी। इस पर क्या कहना चाहेंगे, किस प्रकार से आप समाज को संदेश देना चाहेंगे, किस प्रकार से संगोपन करना चाहिए घर की लक्ष्मी का?
बिल्कुल, ये हमारा इतिहास रहा है, हमारी परंपराएं रही है। हम एक तरफ तो लक्ष्मी, शारदा और सरस्वती जो भी है हमारे दैवत, चाहे माँ जगदम्बे हो, ये सब महिलाएं हैं। हम कहने को तो सब कहते हैं कि लड़का लड़की में कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन ऐसा हुआ है। कुछ राज्यों से जो ये प्रथा शुरू हुई है, कुप्रथा शुरू हुई थी, वो अब धीरे धीरे सब तरफ बढ़ते गई और बढ़ने का परिणाम ये हुआ, ये गुणांक कम हो रहा है। ये चिंता का विषय है, ये केवल एक समाज का विषय नहीं, अखिल भारतीय समाज का विषय है। इसको इस इस लेवल पर, हमारे लेवल पर जो हमको करना है, हम जरूर प्रयास करेंगे और लोगों में ये संदेश जरूर पहुँचाएंगे कि भाई लड़का हो या लड़की, आपको तो दोनों की ज़रूरत है, क्योंकि शादी करना है तो लड़की की ज़रूरत लगेगी और लड़की को भी लड़का चाहिए और अच्छा दामाद किसको नहीं चाहिए और अच्छी बहू किसको नहीं चाहिए। ये हम विचार लोगों तक के ले जाएंगे और जो ऐसा कदम उठाते हैं उनसे ये भी कहेंगे कि आपको आपको अगर अपनी लड़की पालना नहीं होता है या आपको कोई प्रॉब्लम है तो हमको बताइए, हम उसको गोद लेने की पूरी व्यवस्था करेंगे।
हम्म। हम्म। जैसा कि आप मराठा समन्वय मंच के मुख्य समन्वयक हैं और हाल ही में देखा जाए तो वर्तमान में मराठा आरक्षण का मुद्दा जोरों पर है, सियासत भी काफी गरमाई है, उस पर क्या आप कहना चाहेंगे?
जी।
कई जो है ओबीसी से आरक्षण मांग रहे हैं, मराठा समाज जो है ओबीसी से आरक्षण मांग रहा है, ऐसा है, और कहीं ना कहीं मराठा बनाम ओबीसी की स्थिति यहाँ प्रतीत हो रही है, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
जो ये आंदोलन है बहुत पुराना है, लगभग तीस पैंतीस साल का आंदोलन है ये। जब महासंघ में दिवंगत स्वर्गीय अन्ना साहब पाटिल ये अध्यक्ष थे, उन्नीस सौ इक्यासी की बात है लगभग, तब से वो आंदोलन चालू है।
उन्नीस सौ इक्यासी की बात है।
हर तरीके से आंदोलन अपने अपने तौर तरीके से हर नेता ने, हर सामाजिक नेता ने चलाने का कोशिश किया, कार्यकर्ताओं ने उसको मदद भी की। कार्यकर्ता, बहुत से कार्यकर्ते आज नहीं हैं हमें, समाज ने भी उसको आंदोलन को पूरी तौर से समर्थन दिया, क्योंकि ये ज़रूरत है।
हम्म।
शिक्षा और रोजगार ये सबकी बुनियादी ज़रूरत है। और ये देखते हुए तब अन्ना साहब पाटिल ने जो शुरू किया था, बाद में जिस प्रकार से राणे समिति आई, बाद में गायकवाड़ साहब आयोग आया, उसके बाद में अभी शिंदे साहब आयोग आया। तो कहने का मतलब ये है कि आरक्षण की जो लड़ाई है, आरक्षण मिलना ही चाहिए और जिसको जिस तरीके से मिले उस तरीके से उन्होंने आरक्षण का लाभ लेना चाहिए, क्योंकि किसी भी घर के गरीब घर के बच्चों का विकास होना चाहिए और वो शिक्षा के बगैर हो नहीं सकता।
हाँ।
इसलिए आरक्षण ज़रूरत है, रोजगार ज़रूरत है, क्योंकि किसी भी तरह से समाज का एक अच्छा नागरिक अगर होना है तो शिक्षा बहुत ज़रूरी है और उसके लिए आरक्षण बहुत ज़रूरी है। चाहे कोई भी आंदोलन करे, जिसको जिस तरीके से आरक्षण का लाभ लेना है उसने ज़रूर लेना चाहिए। हमारा हर तरीके के मराठा आरक्षण को समर्थन रहेगा।
जिस प्रकार से मराठा आरक्षण के मुद्दे पर भी है कहीं ना कहीं प्रकाश डाला है सतीश जी ने। तो दर्शकों, जिस प्रकार से आपने देखा कि जो है मराठा समन्वय मंच जो काफी जो अच्छा काम कर रहा है, काफी लोगों को फायदेमंद ऐसा काम यहाँ मंच में किया जा रहा है। मराठा समाज में जो है ब्रह्मजोड़ ऊपर से जोड़ी जाती है ऐसा कहा जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं इसे भी माध्यम की आवश्यकता है और, और वही काम जो है मराठा समन्वय मंच निरंतर करते आ रहा है, काफी सालों से करते आ रहा है। तो जो है समाज में एक जागरूकता भी फैलाई जा रही है कि जिस प्रकार से सती प्रथा जैसी कुप्रथाएं अभी तो बंद हो चुकी है, लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो कहीं ना कहीं लिंग गुणांक कम होने की वजह से जो है काफी समस्याएं भविष्य में आने की स्थिति है, समाज असंतुलित होने की जो है स्थिति यहाँ प्रतीत हो रही है। तो इस प्रकार के जो है समितियां जब तक कार्यरत है किसी भी विकास में, विकास के इस अथांग सागर को भरने के लिए एक हर एक बूंद की जिस प्रकार से भूमिका होती है, हर एक बूंद की जिस प्रकार से आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से मराठा समन्वय मंच अपना कार्य करते हुए इस समाज के विकास एवं प्रगति में अपना जो है एक मौलिक बोल सकते हैं, मौलिक भाग दे रहा है, मौलिक प्रतिसाद दे रहा है। तो दर्शकों, इस वक्त हम इस हमारे स्टूडियो में मौजूद थे, हमारे साथ थे सतीश गिरमकर और मैं मनीष टेमरे। अगली रिपोर्ट के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। धन्यवाद।